नमस्कार दोस्तों, Behror Integrated Farming चैनल पे आपका स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम इंटीग्रेटेड farming करते हैं, जिसमें पोल्ट्री फार्म हो गया, देसी मुर्गी पालन, मछली पालन, मोती पालन और वर्मी कंपोस्ट हो गया, मशरूम की खेती हो गई, ये सभी चीज़ें हम कर रहे हैं। और जैविक खेती में मैंने बहुत से लोगों को सुना है कि नहीं, जैविक खेती में सफलता कम मिलती है और इस तरह की कुछ धारणाएँ बना रखी हैं। लेकिन मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि जैविक खेती में भी आप अगर थोड़ा सा केयर करें तो ध्यान से थोड़ा इसको संभालें तो अच्छी तरह से जैविक खेती कर सकते हैं। अब आप देख रहे हैं, ये आपके सामने मेरा करेले का फार्म है और इसमें आप देख भी रहे होंगे कि अच्छी फ्लावरिंग आ रही है, काफ़ी बढ़िया फ्लावरिंग है और यील्ड भी काफ़ी अच्छा बन रहा है। अभी मैं इसमें ये मचान का काम रेगुलर चल ही रहा है। अभी साइडों की ये दीवारों की जाली बनाई है और ऊपर वाला मचान की जाली अभी बना रहे हैं। अब इसमें आपको बताऊं मैंने क्या-क्या यूज़ किया है। मैंने जो सीड यूज़ किया हुआ है वी एन आर का यूज़ किया है, वी एन आर का एफ वन सीड यूज़ किया है। और उसके अलावा इसमें मैंने वर्मी कंपोस्ट प्लस मेरे मशरूम का जो कंपोस्ट होता है वो डाला है। इसके अलावा मैंने अभी तक इसमें कुछ भी ऐसा यूज़ नहीं किया है जिसको हम रासायनिक कह सकें। आप देखिए किस तरह से, और ये मात्र पचास दिन की फसल है, पचास दिन में ही खूब बढ़िया इसका प्रोडक्शन भी चालू हो गया है। मैंने यहाँ तक कि कोई स्प्रे वगैरह कुछ भी यूज नहीं किया है। जहर मुक्त अगर खेती करते हैं तो वो भी आसानी से कर सकते हैं। इसमें मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैंने इस पेस्टिसाइड वगैरह इनके लिए, जैसे फल छेदक मक्खी होती है उसके लिए मैंने ये ल्यूर वाला ये चिपको का प्रोडक्ट आता है, ये मैंने कल शाम को ही लगाया है क्योंकि मुझे किसी एक दो फल में ऐसे फल छेदक मक्खी की शिकायत दिखाई दी थी। और देखिए कल शाम से और आज तक ही ये इसमें कितनी मक्खियाँ मरी हुई है। मुझे इसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा लगा। मैंने फ़र्स्ट टाइम यूज़ किया है, पहले सिर्फ इसके बारे में सुना था और काफ़ी लोगों को यूज़ करते देखा भी था मैंने, बट <clears throat> मैंने पहली बार यूज़ किया है। इसके अलावा आप देखिए इसकी तरफ मैंने देखा है कि मक्खियाँ जो हैं अट्रैक्ट होती हैं, इसकी जो स्मेल है उसकी तरफ मक्खियाँ अट्रैक्ट होती हैं और अट्रैक्ट होकर मक्खियाँ इसके अंदर चली जाती हैं। इसके अंदर जो ल्यूर लटका हुआ है उसके संपर्क में आने के बाद ये इसी के अंदर मर जाती है। देखो इसमें भी कुछ एक दो मक्खियाँ पड़ी हुई है, अगर गौर से देखेंगे तो ये देखिए।
अभी एक दो ज़िंदा है, एक मर चुकी है। सारी फल छेदक मक्खियाँ, मैंने देखा है कि करेले में मैंने लास्ट ईयर भी जब करेले डाले थे तो मुझे इस फल छेदक मक्खी से काफ़ी परेशानी हुई थी। तो ये फल छेदक मक्खी से बचाव के लिए मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा। इसी के साथ मैंने अभी इसका चिपको की ही जो ट्रे होती है वो मंगवाई हुई है। तो वो ट्रे जो प्लेट होती है वो भी मंगवाई हुई है और वो प्लेट आज आ जाएँगी मेरे पास। तो अभी मैंने पाँच छः जगह ये लगाई है, इनको और बढ़ाऊँगा और साथ में वो प्लेट भी लगा दूँगा। जैसे ये है, इस पर देखिए आप मक्खी, मैं आपको गौर से दिखाता हूँ, इसके छेद के पास ही बैठी हुई है। ये देखिए, यानी ये इसकी स्मेल इसको अट्रैक्ट करती है और ये इसके अंदर घुसेगी और इसी में मर जाएगी है। तो आप हर जगह जहर यूज़ करके और इतने ज़्यादा हर्बिसाइड पेस्टिसाइड यूज़ करके अपना भी और अपने आसपास में लोगों का भी सभी का से की सेहत ख़राब कर रहे हैं। उससे बढ़िया है आप थोड़ा बहुत अगर अवेयर होके, मैं नहीं कह रहा कम्प्लीटली एकदम जैविक खेती कर सकते हैं, लेकिन हाँ कुछ हद तक इसको कंट्रोल किया जा सकता है। और रसायन से ज़्यादा तो ये हर्बिसाइड और पेस्टिसाइड जो है ये ज़्यादा नुकसान कर रहे हैं लोगों को। इनसे थोड़ा बचाव किया जाए, थोड़ी मेहनत करके हर्बिसाइड की जगह आप नलाई निलाई गुड़ाई कर सकते हैं। तो इस तरह से जैविक खेती तो इस तरह से जैविक खेती में आप अपना हाथ आजमा के देखिए, ज़्यादा फ़ायदा होगा आपका भी और देशवासियों का भी स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। मैं भी नए नए ट्रायल करता रहता हूँ और जैविक में मैंने भी देखा कि लोग कहते हैं कि फेल ज़्यादा हो जाते हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ आप मैं ये नहीं है कि आपके पास कंप्लीट ज़मीन पे एक ही बार में जैविक करें, लेकिन हाँ कुछ हद तक आप शुरुआत कर सकते हैं। जैसे देखिए करेले भी इस टाइम खूब बढ़िया इसमें यील्ड आया हुआ है। अब ये ये देखिए ये देखिए किस तरह से इसमें फ्रूटिंग बन रही है, ये सब आप देख पा रहे हैं। मैं आगे भी दूसरी लाइनों में भी दिखाता हूँ आपको। ये देखिए खूब बढ़िया से इसमें और फ्लावरिंग वगैरह भी कितनी ज़बरदस्त आई हुई है इसमें। ये देखिए नीचे लगे हुए हैं, खूब बढ़िया इसमें फ्लावरिंग और फ्रूटिंग्स आई हुई है। तो मैं नहीं कह सकता कि आप रसायन से ही अच्छा प्रोडक्शन ले सकते हैं, आप जैविक में भी अगर थोड़ा सा ध्यान रख के ढंग से किया जाए उसमें अच्छा प्रोडक्शन ले सकते हैं। और मैं हमेशा संयुक्त खेती को ही प्रमोट करता हूँ, इसीलिए मैं संयुक्त खेती को प्रमोट करता हूँ कि जैविक के लिए अगर आपके पास साधन अवेलेबल नहीं है तो आप अगर संयुक्त खेती करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपके पास साधन हो जाएंगे। जो एक चीज़ की वेस्ट है वो दूसरे में काम आ जाएँगी। तो इस तरह से आप जैविक खेती करके और अच्छा मुनाफा भी कमा सकते हैं और सभी का स्वास्थ्य का भी एक तरह से ये भी एक देशभक्ति ही होगी कि आप लोगों के स्वास्थ्य को सुधारने में सहयोग कर रहे हैं। ये इधर अभी मैंने ककोड़ा लगाया है, ये देखिए ककोड़ा की मेरे पास अभी जड़ें नहीं थी तो मैंने इससे सीड से ही इसको जर्मिनेट करने की कोशिश कर रहा हूँ और घास फूस से इसकी मल्चिंग की हुई है नेचुरल तरीके से, ना कि कोई और मल्चिंग को यूज़ किया है मैंने। प्लास्टिक मल्चिंग वगैरह इनसे भी मैं थोड़ा बच के ही रहता हूँ। और फ्लड इरिगेशन इसलिए किया हुआ है कि गर्मी के के सीज़न में हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है राजस्थान में, ठीक है। तो वैसे देखो मिनी स्प्रिंकलर भी मैंने लगाए हुए हैं, ये मिनी स्प्रिंकलर है, ठीक है। ये मिनी स्प्रिंकलर जब थोड़ी गर्मी कम हो जाएगी तो मैं इनको यूज़ करूँगा, तब तक के लिए फ्लड इरिगेशन से ही मैंने किया हुआ है। जैसे ये जर्मिनेट हो रहा है, देखो कुछ कुछ हो गए हैं जर्मिनेशन, और मुझे होपफुली तीन चार दिन में ज़्यादातर इसका जर्मिनेशन हो जाएगा। हाँ, इसका जर्मिनेशन थोड़ा कम रहता है, शायद फिफ्टी परसेंट तक रहता है, लेकिन जितना मुझे रिक्वायर्ड है उतना जर्मिनेट हो जाएगा, क्योंकि मैंने जो सीड है वो थोड़ा ज़्यादा यूज में लिया है। और मिनी स्प्रिंकलर का एक लगाने का मैं ये भी है कि गर्मी में जब लू चलती है हमारे यहाँ, तो मैं इसको पंद्रह मिनट के लिए इस स्प्रिंकलर को चला देता हूँ, तो ये मेरी बांस बल्लियाँ वगैरह जो मचान बना हुआ है वो भीग जाता है और उससे मॉइस्चर बना रहता है, और बेल वगैरह जो हैं वो गर्मी में जलती नहीं है और एकदम स्वस्थ बेल रहती हैं। आप देख रहे हो कहीं से भी आपको लग रहा है कि ये आप दस पंद्रह मई के आसपास की जो सब्जी है वो बेल वाली, वो इतनी हरी भरी है, कहीं भी कोई आपको एक पत्ता भी जला हुआ नहीं नज़र आएगा। ये देखिए, देखिए साइज़ देखिए करेलों की, मतलब जबकि ये मैच्योर नहीं हुए हैं अभी, ये मैच्योर होने में अभी टाइम लगेगा। मतलब आप देख के खुद समझ सकते हैं कि आप इस तरह से करके बहुत बढ़िया सब्जी का उत्पादन कर सकते हैं, चाहे वो राजस्थान हो चाहे कोई भी स्टेट हो। जबकि हमारे राजस्थान में अगर मई जून में इतनी बढ़िया फ्लावरिंग और इतनी बढ़िया हरा भरा सब्जी विदाउट डिजीज़ के ले पाते हैं तो बहुत बढ़िया बात है। जैविक में आप देखिए कि अगर कोई डिजीज़ नहीं है <coughs> सॉरी <coughs> और इतना बढ़िया प्रोडक्शन है। तो मुझे लगता है कि हम हम किसानों को रसायन से थोड़ा तो किनारा करना चाहिए। मैं कभी ये नहीं कहता कि ज़बरदस्ती आपसे एकदम से छोड़ दीजिए, लेकिन अपने खेत में कोई अगर आपके पास पाँच बीघा ज़मीन है तो उसमें से एक या दो बीघा ज़मीन पर ट्रायल करके देखिए। शुरू में थोड़ा टफ लगेगा, लेकिन इतना टफ नहीं है ये चीज़। और अभी तक स्प्रे की बात करूँ तो मैंने सिर्फ एक स्प्रे किया है, वो भी नीम ऑयल का स्प्रे किया है। इसके अलावा मैंने इस पर कोई स्प्रे नहीं किया है, सिर्फ नीम ऑयल का स्प्रे किया है। तो दोस्तों, अगर इसके बारे में और कोई जानकारी चाहिए, आपके कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।